Cryptocurrency दोस्तों चार पाँच सालों से one of the best asset बन गई है, जिसमें invest करके इन्वेस्टर्स ने लाखों करोड़ों रुपए का प्रॉफिट बनाया है, जिस वजह से इसकी पॉपुलैरिटी में बहुत ज़्यादा राइज देखने को मिला है लास्ट कुछ सालों में। कम टाइम में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट मिलने की वजह से कॉमन लोगों ने भी अब crypto में invest करना स्टार्ट कर दिया है। राइट now crypto market में बियर रन चल रहा है और bitcoin अपने ऑल टाइम हाई से 70 से 80 परसेंट के राउंड तक करेक्ट हो चुका है, जिस वजह से ऑलमोस्ट सभी ऑल्ट कॉइन में 80 से 90 परसेंट तक का करेक्शन आ चुका है। और यही राइट टाइम है दोस्तों crypto में पोर्टफोलियो बिल्ड करने का। इसलिए आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ crypto में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कैसे करनी है। Welcome to our channel Crypto Minders. अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। crypto में इन्वेस्टिंग स्टार्ट करने से पहले तीन बातों को जानना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। फर्स्ट, cryptocurrency बहुत वोलेटाइल होती है दोस्तों और 30-40 परसेंट तक का अप एंड डाउन होना इसमें बहुत कॉमन है। सेकंड है दोस्तों, cryptocurrency अभी भी एक अनसिक्योर इन्वेस्टमेंट है। कब कोई प्रोजेक्ट फेल हो जाए कोई नहीं बता सकता। टेरा लूना का एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, रातों रात 99% तक की वैल्यू ख़त्म हो गई। हैकिंग प्रॉब्लम्स, एक्सचेंज का बैंकरप्ट होना, ये सब चीज़ें बहुत ही कॉमन है बियर फेस में। थर्ड है दोस्तों, cryptocurrency इंडिया में टैक्सेबल है। crypto इनकम पर आपको 30% टैक्स पे करना होगा। अब बात करते हैं दोस्तों crypto में इन्वेस्टमेंट कैसे स्टार्ट करनी है आपको। फर्स्ट स्टेप है दोस्तों, आपको चूज करना होगा crypto एक्सचेंज। इंडिया में बहुत सारे डोमेस्टिक crypto एक्सचेंज है दोस्तों, like Wazirx, Coinswitch Kuber, Coindcx, Sun Crypto, ऐसे और भी बहुत से हैं। crypto एक्सचेंज कैसे चूज करना है इसके बारे में हमने एक फुल वीडियो बनाया हुआ है। आई बटन पर क्लिक करके आप हमारा ये वीडियो देख सकते हैं, जिससे आप समझ जाएंगे कि आपको कौन सा एक्सचेंज चूज करना है, क्योंकि इस वीडियो में हमने टॉप फाइव crypto एक्सचेंजेस का कंपैरिजन किया हुआ है। इसके अलावा आप इंटरनेशनल एक्सचेंजेस का भी चूज कर सकते हो, like Binance, Coinbase, crypto dot com and BitMart जैसे बहुत सारे इंटरनेशनल एक्सचेंजेस भी अवेलेबल है दोस्तों। एक बार आपने एक्सचेंज चूज कर लिया, उसके बाद आपको अपना अकाउंट ओपन करना है, जो बिल्कुल ही सिंपल प्रोसेस होता है दोस्तों, जैसे हम किसी भी सोशल मीडिया साइट पर अकाउंट ओपन करते हैं। अकाउंट ओपन करने के लिए आपको केवाईसी कंप्लीट करना होगा, जिसमें आपको अपना PAN card, photo identity and address proof submit करना होगा, जो सबमिट करने के बाद आपका अकाउंट अप्रूव हो जाएगा। ये बहुत ही सिंपल स्टेप है दोस्तों। अकाउंट ओपन करने के बाद थर्ड स्टेप आता है दोस्तों crypto चूज करने का, जिसमें आप invest करना स्टार्ट करोगे, क्योंकि bitcoin के अलावा भी टेन थाउजेंड से भी ज़्यादा crypto कॉइन मार्केट में अवेलेबल है, बट सभी एक्सचेंजेस पर आपको कुछ ही crypto कॉइन लिस्टेड मिलेंगे, जिनमें सबसे टॉप crypto कॉइन है bitcoin, ethereum, Binance, Shiba Inu, Cardano, एंड मैटिक। जैसे कि मैंने आपको बताया cryptocurrency बहुत ही स्पेकुलेटिव और वोलेटाइल है, इस वजह से ये फाइंड आउट करना कि कौन सी crypto आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगी ये बहुत ही डिफिकल्ट है। इस पर एक कंप्लीट वीडियो हमने ऑलरेडी बना रखा है जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को देखकर आप इजीली समझ सकते हो कि कौन सी crypto आपको invest करने के लिए चूज करनी है। उसके बाद आता है दोस्तों फोर्थ स्टेप। फोर्थ स्टेप में दोस्तों आपको डिसाइड करना है कितना पैसा आपको invest करना है cryptocurrency में। अगर ये आपकी फर्स्ट इन्वेस्टमेंट है तो मैं कहूँगा crypto में invest करने से पहले आपको म्यूचुअल फंड में पैसा invest करना चाहिए। उसके बाद भी अगर आपके पास पैसा बचा हुआ है तो आप उस पैसे को शेयर मार्केट में invest कर सकते हो। एंड सबसे लास्ट ऑप्शन आपको होना चाहिए crypto में इन्वेस्टिंग का, क्योंकि कोई भी crypto हंड्रेड परसेंट सेफ नहीं है। कब कोई प्रोजेक्ट फेल हो जाए ये कोई नहीं जानता दोस्तों। और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हमने देखे भी है, लाइक लूना। crypto प्रोजेक्ट के फेल होने के अलावा crypto एक्सचेंज भी बैंकरप्ट हो रही है और साथ में हैकिंग और स्कैम जैसे प्रॉब्लम तो crypto के साथ स्टार्टिंग से ही है। इसलिए स्टार्टिंग दोस्तों ऑलवेज सेफ ऑप्शन से ही करिए। और अगर आप crypto में invest करते हैं तो आपके टोटल इन्वेस्टिंग फंड का फाइव से टेन परसेंट पार्ट ही आप crypto में invest करिए। फाइनल स्टेप है दोस्तों आपको अपने इन्वेस्टमेंट को मेंटेन करके रखना है। crypto में इन्वेस्टमेंट का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आपने इन्वेस्टमेंट किया और उसे भूल गए, क्योंकि crypto मार्केट में सिनेरियो कब चेंज हो जाए किसी को नहीं पता चलता, कब कोई प्रोजेक्ट फेल हो जाए ये कोई नहीं बता सकता। इसलिए आपको थोड़ा अपडेट करते रहना होगा खुद को। लाइक आपको अपने पोर्टफोलियो को रेगुलरली चेक करते रहना है, crypto न्यूज़ हेडलाइन को मॉनिटर करते रहना है, जिस भी crypto में आप invest करते हो उसके ट्विटर अकाउंट को आपने फॉलो करना है, क्योंकि फर्स्ट ट्विटर पर ही अपडेट दिया जाता है कम्युनिटी को। इसके अलावा अभी गवर्नमेंट भी crypto को लेकर काफ़ी अलर्ट हो गई है। गवर्नमेंट ने crypto टैक्स स्टार्ट कर दिया है। टाइम टू टाइम और भी गाइडलाइन crypto एक्सचेंजेस के लिए आएगी, जिस पर हमें भी ध्यान रखना होता है, क्योंकि इनका डायरेक्ट इम्पैक्ट cryptocurrency के प्राइस पर पड़ता है। और लास्ट में आपको थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल एनालिसिस को लेकर भी स्टडी करनी चाहिए, जिससे आप और अच्छे से डिसीजन ले पाएंगे दोस्तों अपनी इन्वेस्टिंग को लेकर। यह था दोस्तों आज का हमारा वीडियो, कैसे आपको crypto इन्वेस्टिंग स्टार्ट करनी है। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। एंड लास्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, जय हिंद।